आप सभी को Geeta Arya के नमस्कार। मैं गीता आप सभी का स्वागत करती हूँ Geeta Arya Creations में। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ क्रोशिया की Outline, जो कि हम किसी भी Project में कर सकते हैं, चाहे वो बेबी Poncho है, कोई shawl है या बेबी blanket है। अब जैसे ये मैंने बनाया है ये अपना Earwarmer, तो मैं ये इस पर आपको करके बताने वाली हूँ कि किस तरह से करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे किस तरह से करेंगे। अब देखते हैं इसकी किस तरह से हम क्रोशिया से Outline करेंगे। आमतौर पर हम क्या करते हैं, जब भी हम क्रोशिया लेते हैं तो हम इस तरह से बढ़ते हैं, अपना लेफ्ट पार्ट में हम लेफ्ट साइड में बढ़ते हुए चलते हैं, लेकिन अब ये हमारा राइट साइड से इस तरह से बनेगा। तो देखिए स्टार्ट कैसे करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर एक स्टिच ले लेंगे, इसी से ही एक चैन ले ली। एक चैन लेने के बाद एक और लेंगे और ये जो हमारा है इसके बैक से हम इस तरह से लेकर ये दो स्टिच हो गए हमारे, इन दो का एक करेंगे और फिर से ये बैक वाले में नेक्स्ट वाले में लेंगे, ये हमारे हो गए दो, इन दो का एक, इन दो का एक। और फिर से इस तरह से नेक्स्ट वाली रो में ऐसे लेंगे, दो फंदे हो गए ये, इन दो का एक। फिर से इसके अंदर लेंगे और ये चैन निकालेंगे इस तरह से, ये दो बन गए हमारे फंदे, ये दो का एक। तो ये हमारी एक Outline बनेगी इसकी, बहुत सुंदर आएगा जॉकी कॉर्नर। ये देखिए, ये वाला हम किसी में भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखो कितना सुंदर आ रहा है बनकर, एक ही Outline हमारी इसकी बनेगी। देखो बहुत ही प्यारी लग रही है। फिर से एक बार देख लेते हैं। ये हम क्रोशिया को नेक्स्ट रो में इस तरह से डालेंगे और एक स्टिच इस तरह से ले लेंगे। ये बन गए, एक से दो हो गए, फिर इन दो का एक करेंगे और फिर से नेक्स्ट में इसी तरह नेक्स्ट रो में ऐसे ही डालेंगे और फिर से दो हो गए, ये दो का एक। बस यही हमें फॉलो करते जाना है और ये हमारी Outline इसकी स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए बनकर कितनी सुंदर लग रही है। ये इस तरह से ये हमारा बनता चला जाएगा।
तो इस तरह से ये Outline हम किसी भी Project में कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहेगी और ये Outline आप बेबी के इनर वगैरह किसी में भी बनाओगे, मतलब मल्टी प्रोजेक्ट्स में आप ये Outline यूज़ कर सकते हो। I hope कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब कर लें channel को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, उससे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए Project के साथ, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।